रवि बडोला हत्याकांड मामले पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बड़ा एक्शन लिया है। आपको बता दें कि सीएम धामी के निर्देश पर आरोपी सोनू भारद्वाज की संपत्ति पर बुलडोजर चलाया जाएगा। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री धामी पहले भी आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश दे चुके हैं। वहीं सीएम धामी ने आरोपी सोनू भारद्वाज की भूमि से तीन दिनों में कब्जा हटाने के आदेश दिए हैं। साथ ही भारद्वाज की रायपुर स्थित भूमि पर धामी सरकार का बुलडोजर चलाया जाएगा। सोनू भारद्वाज अपने भाई मोनू के साथ मिलकर ब्याज का काम करता था। शनिवार को सागर नाम के युवक ने एक वाहन को सोनू के घर के पास सवा चार लाख रुपए में गिरवी रख कर गया था। बताया जा रहा है कि वाहन का मालिक दीपक बडोला था, जिसकी बिना रजामंदी से सोनू ने वाहन को गिरवी रख दिया था। दीपक बडोला को जानकारी होने पर उसने सागर यादव से अपना वाहन वापस मांगा तो शंभू यादव ने दीपक बडोला को गाली गलौच और वाहन वापस न करने की धमकी दी, जिस पर दीपक ने सोनू भारद्वाज से अपना वाहन वापस मांगने के लिए संपर्क किया, पर सोनू ने वाहन देने से मना कर दिया। इस दौरान दीपक अपने दोस्त सुभाष और मनोज नेगी के साथ शनिवार रात को सोनू से अपना वाहन वापस मांगने के लिए सोनू के घर गया, जहां सोनू के साथी रामवीर ने तीनों पर फायरिंग कर उन्हें घायल कर दिया, जिसमें दीपक की मौत हो गई, जबकि दो युवकों का अस्पताल में इलाज चल रहा है।